हेलो एवरीवन, एंड आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक है। अगर आप सबवूफर बनाने की सोच रहे हैं घर पे तो ये आपको बहुत ही हेल्पफुल वीडियो होने वाली है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कि सबवूफर की डायमेंशंस क्या क्या होनी चाहिए। मतलब ये ये एंड ये ये डेप्थ होती है, ये फ्रंट पैनल होता है, इसे हाइट एंड विड्थ कह सकते हैं, ये डेप्थ हो गई। तो ये क्यूब, क्यूब है मेरा, ठीक है। तो हम आज बात करेंगे कि लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट क्या होनी चाहिए और कैसे उसको डिटरमाइन करते हैं हम, तो वो इस वीडियो में हम आज बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको फ्यूचर अपडेट्स मिलती रहे। तो ये आ गए हम स्क्रीन के ऊपर अपनी। तो सबसे पहली चीज जो आपको यहाँ पे जाननी है बॉक्स की डायमेंशन डिटरमाइन करने के लिए, वो सबसे चीज सबसे पहली चीज है वो है एयर स्पेस। तो एयर स्पेस वो स्पेस होता है जिसमें आपका जो सबवूफर है, जो यूनिट है, ड्राइवर यूनिट है, वो परफेक्टली काम करेगा, आपको परफेक्ट जो परफॉर्मेंस देगा। क्योंकि अगर आप कम एयर स्पेस वाला बॉक्स बनाएंगे या ज़्यादा एयर स्पेस वाला बॉक्स बनाएंगे तो दोनों ही सिचुएशन में आपका जो यूनिट है, ड्राइवर, वो प्रॉपरली परफॉर्म नहीं कर पाएगा। तो जो ब्रांडेड होते हैं बहुत सारे स्पीकर्स जो आप मार्केट से परचेज करेंगे तो ज़्यादातरों में तो जो है ओनर जो होती है, ओनर्स मैनुअल जो होती है, उसमें ही आपको मिल जाएगा कि कितनी इसकी एयर स्पेस रिक्वायरमेंट है। लेकिन अगर नहीं है वहाँ पे अवेलेबल तो फिर हमारे पास यहाँ पे आ, मिल जाता है सिक्स इंच के जो ड्राइवर होता है वो zero point three to zero point four cubic feet, eight inch के जो ड्राइवर है वो zero point six to zero point eight, ten inch, twelve inch, fifteen inch. जो भी ड्राइवर आप लेंगे उसके हिसाब से आपको क्यूबिक फीट इसमें ही इसका एयर स्पेस जो है रखना है। तो मेरा एट इंच का ड्राइवर है तो मेरा एयर स्पेस होगा zero point six to zero point eight cubic feet. अब इसके बाद दूसरी चीज यहाँ पे आती है, हम यहाँ पे समझ लेते हैं। सबसे पहले क्या करना होता है हमें, कन्वर्ट क्यूबिक इंच, जो दूसरा स्टेप यहाँ पे लिखा हुआ है convert cubic inch to cubic feets. तो इससे पहले आपको क्या स्टेप करना है कि आपको पहले क्यूबिक इंचेस निकालने हैं। अब क्यूबिक इंच कैसे निकलते हैं, क्यूबिक इंचेस का यहाँ फॉर्मूला है, the formula जो थर्ड नंबर पे है, length into breadth into height, जो भी डायमेंशन होगी क्यूबॉइड बॉक्स की या क्यूब की, जो भी आप बॉक्स ले रहे हैं उसकी length into breadth into height करेंगे, उसका क्यूबिक इंचेस जो है आपका निकल जाएगा। क्यूबिक इंचेस को अगर हम वन सेवन टू एट से डिवाइड करते हैं तो वो क्यूबिक फीट बन जाता है, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। वन सेवन टू एट से डिवाइड करेंगे तो वो क्यूबिक फीट बन जाएगा। अब क्यूबिक फीट की बात करें हम अपने क्यूबिक फीट की, तो हमारा क्यूबिक फीट है zero point six to zero point eight. तो मान लो मैंने लिया है, मेरा इंच आ, मेरा जो है आठ इंच का सबवूफर है, तो इसीलिए मैंने फ्रंट साइड, मैंने आपको फ्रंट साइड और बता देता हूँ मैं। फ्रंट साइड आप एक अनुमान से ले सकते हैं। फ्रंट साइड में आपको जैसे आपका सबवूफर है तो उससे आप एक इंच चारों तरफ एक एक इंच का डिस्टेंस छोड़ सकते हैं। तो मान लो अगर आपका आठ इंच का सबवूफर है तो आठ इंच के राइट हैंड साइड एक इंच बढ़ाएंगे और लेफ्ट हैंड साइड भी एक इंच बढ़ाएंगे, तो फ्रंट पैनल की जो विड्थ हो जाएगी वो टेन इंच हो जाएगी, ठीक है। ऐसे ही हाइट जो हो जाएगी वो भी टेन इंच हो जाएगी, बट मैंने दो दो इंच छोड़ा है तो इसलिए मैंने front panel twelve by twelve का ले लिया। तो फ्रंट पैनल आपका यहाँ पे तैयार हो गया। फ्रंट पैनल तैयार करने में कोई आपको इश्यू नहीं आएगा, ठीक है। अब दूसरी चीज यहाँ पे ले लेते हैं हम, एक एक और चीज यहाँ पे ले लेते हैं, वो है आठ इंच का सबवूफर है तो उसमें ज़ीरो पॉइंट सिक्स से ज़ीरो पॉइंट एट होना चाहिए। मैं ले रहा हूँ zero point seven as a cubic feet. आप देख रहे हैं यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव लिया है मैंने। तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा यहाँ पे, क्योंकि फ्रंट का मेरा बारह बाई बारह का है और एक थर्ड जो डेप्थ मेरे को नहीं पता है तो मैं उसको एक्स मान लेता हूँ। उसको अगर हम डिवाइड करते हैं वन सेवन टू एट से तो वो किसके इक्वल होगा, ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव के इक्वल। एंड अगर हम इस इक्वेशन को सोल्व करेंगे तो जो x की वैल्यू यहाँ पे आएगी वो आएगी नाइन इंचेस। तो मतलब मेरे जो बॉक्स की डायमेंशन है वो है twelve by twelve into nine. Front panel जो है वो बारह बाई बारह का है और जो उसकी डेप्थ होगी वो नौ इंच की यहाँ पे डेप्थ मेरे को मिल जाएगी। तो सिंपल सा रूल जो है आपको समझ में आ गया। जस्ट क्या करना है आपको, फ्रंट पैनल जो है आप वो ले सकते हैं, एज्यूम कर सकते हैं, आप एक इंच का फासला छोड़ सकते हैं या फिर दो इंच का, मैंने दो इंच का लिया तो फ्रंट पैनल में कोई इशू नहीं है, बस आपको अपनी उसकी डेप्थ मेजर करनी है। ये आएगा तो आपका क्यूबिक फीट जो था वो मैंने डिटरमाइन कर लिया ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव से। आप ज़ीरो पॉइंट एट भी ले सकते हैं, ज़ीरो पॉइंट सिक्स भी ले सकते हैं, ज़ीरो पॉइंट सिक्स फाइव भी ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन ज़ीरो पॉइंट सिक्स से ज़ीरो पॉइंट एट के बीच में ही होना चाहिए वो। तो मैंने ज़ीरो पॉइंट सेवन लिया, तो इस हिसाब से मेरी तीनों साइड्स जो यहाँ पे निकल के आ गई हैं। अब आपके पास सबवूफर की डायमेंशंस जो है वो निकल के आ गई हैं। आप इन डायमेंशंस को चेंज करना चाहे तो चेंज भी कर सकते हैं, बस उसके लिए आपको फॉर्मूले में थोड़ा सा हेर फेर करके देखनी होगी खुद से। जैसे कि यहाँ पे जो बारह है, आप कैलकुलेटर ले सकते हैं साथ में, यहाँ पे जो बारह है आ, उसकी जगह मैं आपको आ, बता देता हूँ। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम ले लेते हैं, हम बारह बारह बाई बारह का ना लेके हम बारह बाई बारह का ना लेके नौ को दस कर दें और बारह को यहाँ पे घटा दें, मतलब लेंथ ब्रेथ में अगर आप थोड़ा बहुत चेंजमेंट कर सकते हैं, बट उसका इस फॉर्मूले में उसको पुट करके देखिए, अगर उसकी वैल्यू ज़ीरो पॉइंट सिक्स और ज़ीरो पॉइंट एट के बीच में आ रही है तो आप डायमेंशन जो है कोई भी ले सकते हैं। ये सीधा सीधा सा रूल है, ठीक है। थर्ड चीज यहाँ पे क्या आती है, अब आती है, आ, ये मैं वेबसाइट का लिंक यहाँ पे दे दूंगा। यहाँ पे आपको एक पर्टिकुलर वेबसाइट मिलती है जहाँ पे आपको speaker box volume calculator designer जो है वो मिल जाता है। इसमें सबसे पहले आपको क्या फिल करना है, ड्राइवर डिस्प्लेसमेंट मेरा आठ इंच का है, यहाँ पे आप चूज कर सकते हैं कितने इंच का है आपका, तो मेरा आठ इंच का है। विड्थ मैंने जो फ्रंट में लिया है वो ट्वेल्व लिया है, हाइट जो है वो लिया वो ट्वेल्व लिया है, और डेप्थ यहाँ पे क्या लिया नाइन इंचेस की, ठीक है। ड्राइवर डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे एक मेजर इंपॉर्टेंट वो है। अगर आप ड्राइवर डिस्प्लेसमेंट आपको नहीं पता है, बाकी मैंने निकाल ली थी तो मैं बता देता हूँ आपका, मेरा है ज़ीरो पॉइंट सिक्स फोर और I T S, यहाँ से आप I T S choose करेंगे, मेरा I T S में है तो ये आ, ये हो गया। वुड थिकनेस यहाँ पे होती है कि आप कितनी मोटी लकड़ी का इस्तेमाल करेंगे, तो वो मेरा होगा, मेरा था थ्री बाई फोर इंचेस का, ठीक है। आप उसको नापना पड़ेगा। वेटन्स कुछ नहीं है मेरा, वॉल्यूम ये छोड़ देंगे हम, ठीक है। अब यहाँ पे कैलकुलेट का हम ऑप्शन टाइप करेंगे, तो जैसे हम कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपकी फ्रंट साइड इतने की होगी, बैक इतने की होगी, लेफ्ट इतने की होगी, राइट इतने की होगी, टॉप पे इतना होगा और बॉटम की ये आपकी मेजरमेंट्स जो है ये अलग से दिखा देता है। आप दूसरी डायमेंशन भी चूज कर सकते हैं, दूसरी ये डायमेंशन आ गई, तीसरी डायमेंशन, तीसरी ये डायमेंशन। आप इसको सिंपली प्रिंट करना चाहें तो यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं, तो प्रिंट हो जाएगा ये। इसमें ये आपको बता देगा, मतलब आपको मेजर करने की जरूरत नहीं है कि फ्रंट पैनल कितने का होगा, बाहर वाला पैनल कितने का होगा, बस ये आपको मेजर करके बता देगा। जस्ट आपको इसको प्रिंट करना है और आपको इसको ऐसे के ऐसे पीसेस काट लेना और जस्ट उनको जोड़ देना है। तो सिंपल आपको वो मेहनत जो है आपकी बच जाएगी यहाँ से। अब आप बात करेंगे, आप बोलेंगे कि ड्राइवर डिस्प्लेसमेंट नहीं निकालनी आती, तो इसके ही नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ड्राइवर डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेटर है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका ड्राइवर डिस्प्लेसमेंट का ये आ जाएगा, ठीक है। Effective cone diameter, mounting diameter, one X M X in option. अब ये सारी इंफॉर्मेशन आप कहाँ से निकालेंगे? जो सबवूफर आप परचेज करेंगे ये उसी की मेजरमेंट्स हैं। अब उसकी मेजरमेंट्स कैसे लेनी है वो मैं आपको नीचे दिखा देता हूँ। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, अभी मेरा नेट थोड़ा सा स्लो चल रहा है, हेल्प पे क्लिक करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे आपको दिखेगा एक डायग्राम। तो ये जो डायग्राम है यहाँ से आपको डी सी निकालना, एम डी निकालना, डी एम निकालना, एच एम निकालना, एक्स एम ए एक्स निकालना है लीनियर। तो ये सारी चीजें आप यहाँ से देख के निकाल सकते हैं। D C effective cone diameter होता है जो अंदर की कोन का लंबाई होती है, वो मेरी की थी सात इंच की थी, ठीक है। ये पूरा एम डी होता है, इतना एक्स एम होता है, यहाँ पे एक जो मैग्नेट होता है बीच में, इस मैग्नेट की ये होती है, ये एक्स एम होता है, ये एक्स एम एक्स होता है। मतलब ये सिंपल सिंपल सा रूल है। तो आपको ये पांचों चीजें जो है निकालनी पड़ेंगी और ये डायग्राम जो है आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप इसको खुद अपनी कॉपी पे बना सकते हैं और उसके हिसाब से आप मेजर करके इन पांचों चीजों को निकाल लीजिए। इन पांचों चीजों को निकालने के बाद आप सीधा सीधा आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे फिल कर देना है इन पांचों ऑप्शंस में, ठीक है। यहाँ पे आपको फिल कर देना है और सीधा कैलकुलेट पे आपको क्लिक करना है। कैलकुलेट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो है वो ड्राइवर डिस्प्लेसमेंट जो है यहाँ पे शो हो जाएगा। फिर आपको उसको ड्राइवर डिस्प्लेसमेंट को कैलकुलेट कर लेना है और सीधा आपको यहाँ पे लगा देना है। डायमीटर आपको पता है, विड्थ हो गई है, हाइट हो गई है, डेप्थ हो गई है, ड्राइवर डिस्प्लेसमेंट हो गया है। पोर्ट डायमीटर आप अभी भी डिसाइड नहीं करेंगे तो कोई बड़ा इशू नहीं होगा।
ठीक है। पोर्ट लेंथ आपको बाद में भी डिसाइड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप ये करिए, आपका बॉक्स बनके तैयार हो जाएगा, ठीक है। ये आप कोई भी ऑप्शन इसमें से चूज कर सकते हैं, तीन ऑप्शन ये आपको देता है बॉक्स बनाने के लिए। तो आप यहाँ से कोई भी ऑप्शन प्रिंट करके उसकी डायमेंशन जो है आप किसी से बनवा भी सकते हैं। डायमेंशन आप जैसे आपको उसको देनी है, जो भी मैकेनिक जो भी कारपेंटर आपकी वो करेगा तो उसको आप दे देंगे डायमेंशन सीधी सीधी, और वो आपको बना के बॉक्स दे देगा।
है ट्वेल्व ट्वेल्व और जो अभी हमने निकाली है वो है नौ इंचेस की, वो है डेप्थ, मतलब ये नौ इंचेस की डेप्थ यहाँ पे होगी, ठीक है। अब हम इसके बारे में बा, इसके बाद बात करते हैं कि पोर्ट जो है हमारा, जो पोर्ट है ये कितना चौड़ा होना चाहिए और कितना अंदर तक गहरा होना चाहिए, ये हम बात करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं फटाफट।
तो पोर्ट का डायमीटर जो है कैलकुलेट करने के लिए हम ये स्पेस पे आ गए हैं। मैं स्पेस का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप यहाँ पे जाके ये जो नाम है इसको जाके आप विजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पहले ही डायमेंशन जो डाल दी, मैं आपको बता देता हूँ। मैक्सिमम एयर वॉल्यूम है ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव जो कि हमने अज्यूम की थी सारी डायमेंशन बनाते वक्त। ट्यूनिंग फ्रीक्वेंसी हमें चाहिए थी, ट्यूनिंग फ्रीक्वेंसी कहाँ से निकालते, सबसे नीचे आएंगे, सबसे नीचे आके यहाँ पे मैक्सिमम एयर वॉल्यूम डाल देंगे। पोर्ट डायमीटर हम मिनिमम एज्यूम करते हैं कि दो इंच इसका तो वो होगा ही होगा, ठीक है, मिनिमम हम दो डाल देते हैं। और नंबर ऑफ पोर्ट्स जो है वेंट की वो वन डाल देते हैं। कैलकुलेट पे क्लिक करेंगे तो ये आ, हमें वैल्यू मिल जाएगी। ये वैल्यू हम कॉपी करके यहाँ पे इस ट्यूनिंग फ्रीक्वेंसी में डाल देंगे। नंबर ऑफ पोर्ट्स वन डालेंगे और जैसे हम कैलकुलेट पे क्लिक करेंगे तो ये वैल्यू हमारे सामने आ जाएगी। ये है five point zero eight zero zero centimetre, तो हम इसको फाइव राउंड अप कर देते हैं फाइव सेंटीमीटर पे। आ, तो अब दूसरे पे पेज पे चलते हैं जहां पर आपको मिलेगी पोर्ट की लेंथ, जो वेंट की लेंथ है वो कितनी होनी चाहिए। तो उसमें सबसे पहले दो है ऑप्शन है, स्क्वायर या फिर राउंड। हमने राउंड सेलेक्ट किया है। क्वांटिटी ऑफ पोर्ट एक है, एनक्लोजर वॉल्यूम है जो कि हमने ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव ली थी, ट्यूनिंग फ्रीक्वेंसी जो कि यहाँ से हमने अभी देखी थी, ये ट्यूनिंग सेम ट्यूनिंग फ्रीक्वेंसी यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है, जो कि दोबारा मैं डाल देता हूँ, कॉपी पेस्ट। पोर्ट डायमीटर यहाँ पे पाँच इंच इसका हमने ले लिया। जैसे हम कैलकुलेट करेंगे तो ये वेंट लेंथ जो आपकी आई है ये three minus three point six six inches दिखा रहा है, मतलब three point six six inch का जो है वेंट की जो लेंथ होगी, अंदर आपको उतना लंबा जो है वेंट रखना है। आप पाइप से बनाएंगे, जो भी जिससे भी आप बनाएंगे तो उससे आपको उसको उसकी लंबाई जो है three point six six centimetre inches रखनी है यहाँ पे। तो ये एग्जैक्ट नहीं है, मैं आपको पहले पहले बता देता हूँ, ये एग्जैक्ट नहीं है। ये मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, ये जो फ्रीक्वेंसी है, ये जो डायमेंशंस है, ये मेयरली एक बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं है, ठीक है। ये अप टू the है, अप्रोक्स है, बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं है। अगर आपको एग्जैक्ट चाहिए तो उसके लिए एक सॉफ्टवेयर आता है, V N win I S D करके एक और सॉफ्टवेयर आता है। आ, तो ये पेड पेड है जो दूसरा सॉफ्टवेयर है। आप अगर आपको यूज़ करना, बिल्कुल एग्जैक्ट यूज़ करना, तो आप वहाँ से जा सक जाके यू उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। लेकिन ये आपको अगर झंझट में नहीं पड़ना है तो बेस्ट तरीका यही है, ये आपको वो अप्रोक्स वैल्यूज दे देता है जो आपको परफेक्टली फिट एंड फाइन काम करेगा। तो ये थी आज की वीडियो एंड इसमें आपको पता चल गया है कि आपकी डायमेंशंस आपको लगा ली आ गई हैं और पोर्ट लेंथ और पोर्ट डायमीटर भी आपको निकालना आ गया है। मैं सबके लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको फ्यूचर अपडेट्स मिलती रहे।